Hello friends, welcome back in daily current affairs of Himachal Pradesh. तो हम डिस्कस करेंगे तीन सितंबर 2020 के HIMACHAL PRADESH के CURRENT AFFAIRS। तो स्टार्ट करते हैं हमारी current affair discussion. Number first news doctor Rajendra Prasad government medical college के बारे में है, जिसे हम टांडा मेडिकल कॉलेज के नाम से भी जानते हैं। तो आउटलुक मैगजीन द्वारा भारत के जितने भी मेडिकल कॉलेज हैं उनकी रैंकिंग्स बनाई गई हैं और अभी लेटेस्ट रैंकिंग जारी की गई हैं, जिसमें जितने भी टॉप मेडिकल कॉलेज हैं उसमें जो हमारा टांडा मेडिकल कॉलेज है उसे ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। अगर हम डिस्कस करें टांडा मेडिकल कॉलेज के बारे में, जिसे हम doctor Rajendra Prasad government medical college के नाम से भी जानते हैं, तो ये HIMACHAL PRADESH के कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के टांडा में स्थित है, इसीलिए इसे टांडा मेडिकल कॉलेज के नाम से भी जाना जाता है। और वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में इसकी स्थापना की गई थी और जो करंट में इसके प्रिंसिपल हैं वो हैं प्रोफेसर भानु अवस्थी। यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं प्रोफेसर भानु अवस्थी। नेक्स्ट न्यूज़ है हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के बारे में। तो HIMACHAL PRADESH सरकार द्वारा हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के कुछ आंकड़े जारी किए गए हैं। जो भी इन्होंने हिमाचल गृहिणी सुविधा के अंतर्गत कार्य किया है उसके आंकड़े जारी किए गए हैं। तो आंकड़े डिस्कस करने से पहले जो भी बेसिक डिटेल है इस योजना के बारे में वो हम डिस्कस करेंगे। तो हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना छब्बीस मई दो हज़ार अठारह को HIMACHAL PRADESH के शिमला से इसका शुभारंभ किया गया था और HIMACHAL PRADESH के खाद्य आपूर्ति विभाग द्वारा इसे शुरू किया गया था। और स्टार्टिंग में जो इसका बजट था वो बारह करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान इसके लिए रखा गया था, बजट रखा गया था। अगर हम बात करें कि इस योजना को शुरू क्यों किया गया था, क्या जरूरत पड़ी थी कि इस योजना को शुरू करना पड़ा था, तो पूरे भारत में सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना शुरू की गई थी, जिसके अंतर्गत जितने भी गरीब परिवार हैं उन्हें गैस कनेक्शन दिए जा रहे थे। लेकिन HIMACHAL PRADESH के कुछ ऐसे गरीब परिवार थे जो एलिजिबल नहीं थे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के लिए। और इन्हीं सभी बातों को ध्यान में रखते हुए HIMACHAL PRADESH सरकार ने यह डिसीजन लिया कि HIMACHAL PRADESH के जो गरीब परिवार हैं उन्हीं के लिए एक नई योजना शुरू की जाएगी। इसीलिए हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना शुरू की गई। और इस योजना के अंतर्गत दो साल के अंदर अंदर जितने भी HIMACHAL PRADESH के एलिजिबल गरीब परिवार हैं उन्हें गैस कनेक्शन प्रदान करने की घोषणा की गई थी। और जो भी परिवार इसमें शामिल किए जाएंगे उन परिवारों को प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत शामिल नहीं किया गया होगा, उन्हीं परिवारों को शामिल किया जाएगा। और जो परिवार की महिलाएं हैं उन्हीं के नाम पर एलपीजी और गैस स्टोव कनेक्शन प्रदान किए जाएंगे। अगर हम बात करें इसकी एलिजिबिलिटी की, तो परिवार के पास पहले से कोई गैस कनेक्शन नहीं होना चाहिए। परिवार का कोई भी सदस्य सरकारी, अर्ध सरकारी, स्वायत्त संस्था, बोर्ड व निगम का कर्मचारी और पेंशन भोगी नहीं होना चाहिए। परिवार का कोई भी सदस्य आयकरदाता नहीं होना चाहिए। कोई भी सदस्य सरकारी एजेंसी में पंजीकृत ठेकेदार नहीं होना चाहिए। और ऐसे परिवार जिनका विभाजन एक जनवरी दो हज़ार बारह के बाद हुआ है, ऐसे परिवारों को प्रतीक्षा सूची में डाला जाएगा और अब उनके लिए कार्य किया जा रहा है। इसके साथ ही जो परिवार प्राकृतिक आपदा से पीड़ित हैं, जैसे बाढ़, बादल फटना या आग लगना, ऐसी घटनाओं से पीड़ित हैं, उन्हें तुरंत गैस कनेक्शन दिया जाएगा। इसके अलावा जिन परिवारों में कोई भी महिलाएं नहीं हैं उन्हें भी गैस कनेक्शन दिया जाएगा।
अगर हम डिस्कस करें HIMACHAL PRADESH सरकार द्वारा जो हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के अंतर्गत आंकड़े जारी किए गए हैं, तो 22 दिसंबर 2019 को HIMACHAL PRADESH भारत का पहला ऐसा राज्य बना था जो कि धुआं मुक्त राज्य घोषित किया गया था। इसके साथ ही इस योजना के अंतर्गत HIMACHAL PRADESH भारत का पहला ऐसा राज्य है जिसमें 100% एलपीजी गैस कनेक्शन दे दिए गए हैं। इसके साथ ही इस योजना के तहत 2,78,000 से अधिक परिवारों को गैस कनेक्शन प्रदान किए गए हैं, जिसके लिए करीब 100 करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। अगर हम फिर से डिस्कस करें इसकी एलिजिबिलिटी की, तो उन्हीं लोगों को इसमें गैस कनेक्शन दिए गए हैं जिन्हें प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत गैस कनेक्शन नहीं दिए गए थे, जो कि वंचित रह गए थे। नेक्स्ट न्यूज़ है, next news Himachal Pradesh high court के बारे में है। तो HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट ने एक निर्णय दिया है कि वर्ष 2006 से पहले जो रिटायर कर्मचारी हैं, जिन्होंने न्यूनतम 20 वर्ष का कार्यकाल अपना पूरा किया है, उन्हें पेंशन दी जाएगी, वो पेंशन के पूरे हकदार होंगे। और ये डिसीजन दिया गया है जस्टिस सुरेश्वर ठाकुर और जस्टिस चंद्रभूषण बारोवालिया के द्वारा। यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं जस्टिस सुरेश्वर ठाकुर और ये हैं जस्टिस चंद्रभूषण बारोवालिया। तो ये डिसीजन देने की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो पहले HIMACHAL PRADESH सरकार ने ये डिसीजन लिया था कि यदि कोई कर्मचारी 33 वर्ष से कम कार्यकाल में रिटायर होता है तो उसकी पेंशन सेवाकाल वर्षों के आधार पर आधारित की जाएगी, तय की जाएगी। लेकिन वर्ष 2009 में एक अधिसूचना जारी की गई और उसमें बताया गया कि 1 जनवरी 2006 के बाद पूर्ण पेंशन के लिए 33 वर्ष की कार्यकाल की शर्त को ख़त्म कर दिया गया है और 20 वर्ष की जो शर्त है उसे रखा गया है, लेकिन 20 वर्ष उसी के लिए रखे जाएंगे जो केवल 2006 के बाद रिटायर होंगे। तो ये काफ़ी डिस्प्यूटेड था और इसके लिए केस भी किया गया था। तो अब ये डिसाइड किया गया कि जो वर्ष 2006 से पहले भी रिटायर हुए हैं उनके लिए भी न्यूनतम 20 वर्ष कार्यकाल रखा गया है। अगर हम डिस्कस करें HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के बारे में, तो 25 जनवरी 1971 को इसकी स्थापना की गई थी और शिमला के रेवंसवुड में HIMACHAL PRADESH का हाई कोर्ट स्थित है। और जो करंट में अगर बात की जाए जजेस की कि कितने जजेस हैं, तो टोटल 9 जजेस की स्ट्रेंथ है, जिसमें एक HIMACHAL PRADESH के चीफ जस्टिस भी हैं। और HIMACHAL PRADESH के जो फर्स्ट चीफ जस्टिस थे वो थे मिर्जा हमीदुल्ला बेग। यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, ये थे मिर्जा हमीदुल्ला बेग, जो कि HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के पहले चीफ जस्टिस थे। और करंट में HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं एल नारायण स्वामी, लिंगप्पा नारायण स्वामी। यहाँ आप इमेज में देख सकते हैं, ये हैं current chief justice of Himachal Pradesh high court. Next news है वृद्धा पेंशन योजना के बारे में। तो HIMACHAL PRADESH सरकार ने कुछ आंकड़े जारी किए हैं वृद्धा पेंशन योजना के लिए। तो डिस्कस करते हैं वृद्धा पेंशन योजना के बारे में। तो HIMACHAL PRADESH सरकार ने वृद्धा पेंशन योजना की जो न्यूनतम आयु है उसे 80 वर्ष से घटाकर अब सत्तीस, 70 वर्ष कर दिया है और 2,90,194 से अधिक लाभार्थियों को प्रति माह प्रदान की जा रही है वृद्धा पेंशन योजना। और वृद्धा पेंशन योजना में हर महीने हर माह 1500 रुपये की पेंशन दी जा रही है, जो भी 70 वर्ष से ज़्यादा आयु के हमारे वृद्ध व्यक्ति हैं, वृद्ध लोग हैं।
इसके साथ ही इस योजना के लिए सरकार ने दो वर्षों में लगभग 1180 करोड़ का धन भी खर्च किया है, लोगों को पेंशन प्रदान की है। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। रिवाइज करते हैं हमने क्या क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने डिस्कस किया doctor Rajendra Prasad government medical college के बारे में, जिसे पूरे भारत में ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। नंबर सेकंड हमने डिस्कस किया जो आंकड़े जारी किए गए थे HIMACHAL PRADESH सरकार द्वारा हिमाचल गृहिणी सुविधा योजना के लिए। नंबर थर्ड हमने डिस्कस किया HIMACHAL PRADESH हाई कोर्ट ने जो भी डिसीजन दिया है। और एंड में हमने डिस्कस किया वृद्धा पेंशन योजना के बारे में, जिसके लिए कुछ अमेंडमेंट की है और आंकड़े जारी किए गए हैं HIMACHAL PRADESH सरकार द्वारा। तो ये थी हमारी आज की डिस्कशन। और अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या फिर आप टेलीग्राम में सर्च कर सकते हैं HIMACHAL SUCCESS BOOK और वहाँ पे भी आप इस सेशन की पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और आप मुझे Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं। So thanks for watching video, do like share and subscribe my channel.